ये महत्वपूर्ण सूचना उन लोगों के लिए है जो इंटर और मैट्रिक सेंटअप परीक्षा 2020 में बैठने वाले हैं। और सीधे बीएसईबी के तरफ से ये सूचना आपको है और आपको बताया जा रहा है कि सेंटअप जो परीक्षा 2020 में होने वाली है उसके विविध पहलुओं को बारे में जो आपको एक तरह से महत्वपूर्ण होगा जानना। और ये सूचना जैसा कि मैं बताया सीधे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के कार्यालय की ओर से है और इसके माध्यम से, इस माध्यम से आपको संपूर्ण सूचनाएँ बीएसई के बारे में मिलती है और ये यूट्यूब चैनल के माध्यम से इसको अपलोड किया जाता है। पूर्व में भी आपको सूचित किया गया है इस बारे में। और, और समग्र जानकारी के लिए इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इसके बारे में विविध पहलुओं को आपको सूचना समय-समय पर मिलता रहेगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा उच्च माध्यमिक जो इंटर होता है और माध्यमिक यानी मैट्रिक परीक्षा 2021 में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों को सेंटअप परीक्षा सैद्धांतिक थ्योरी के लिए शेड्यूल जारी किया गया है। इसके पहलुओं को बारे में मैं बता रहा हूं इस शेड्यूल के अनुसार कि अगर आप इस सेंटअप परीक्षा को इग्नोर करते हैं या इसमें उत्तीर्ण नहीं होते हैं, शामिल नहीं होते हैं, तो फिर आप 2021 के परीक्षा में नहीं बैठ पाइएगा। इसलिए अत्यंत महत्वपूर्ण है सेंटअप परीक्षा के बारे में आपको जानना और आपकी तैयारी बनी रहे। उच्च माध्यमिक यानी इंटर का जो सेंटअप एग्जाम है वो 14 अक्टूबर से 21 अक्टूबर तक होगा और जो मैट्रिक सेंटअप का एग्जाम है वो 10 नवंबर से 13 नवंबर के बीच में होगा। ये एक ब्रॉडर शेड्यूल है जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा विज्ञप्ति जारी करके सभी विद्यार्थियों को सूचित किया गया है शेड्यूल सेंटअप का। जो इंटर और मैट्रिक परीक्षा में जो नियमित हैं, रेगुलर हैं, जो स्वतंत्र हैं जिनको प्राइवेट कहा जाता है, और जो क्वालिफाइंग कोटि के विद्यार्थी हैं तथा उसमें भाग लेना सभी विद्यार्थियों के लिए अनिवार्य है। यानी सेंटअप में सभी को भाग लेना है, चाहे वो रेगुलर मोड के विद्यार्थी हों, चाहे वो प्राइवेट कैंडिडेट हों या क्वालिफाइंग एग्जाम हो, सभी को सेंटअप एग्जाम में भाग लेना अनिवार्य है। 2020 में सेंटअप परीक्षा में बदलाव किया गया है, इसलिए ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। इन बदलावों को आप जानिएगा तो आपको और महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी कि क्या-क्या बदलाव इस साल के सेंटअप में किया गया है। और सबसे महत्वपूर्ण बदलाव है जो पहली बार हुआ है 2020 में, कि सेंटअप का क्वेश्चन पेपर बीएसईबी के स्तर से डेवलप किया गया है, बनाया गया है। जैसे एनुअल का क्वेश्चन पेपर भी बीएसईबी बनाता है, लेकिन सेंटअप का क्वेश्चन पेपर पहले बीएसईबी नहीं बनाता था। पहली बार सेंटअप परीक्षा के लिए प्रश्न पत्रों का सब्जेक्ट वाइज निर्धारण बीएसईबी के द्वारा किया गया है और इसकी आपूर्ति यानी सप्लाई भी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर के कार्यालय के माध्यम से सभी स्कूलों में निःशुल्क किया गया है। फायदा क्या होगा? आपको एनुअल एग्जाम का बिल्कुल पता चल जाएगा कि एनुअल एग्जाम किस मोड पर आने वाला है। आपकी तैयारी करने के लिए एक बहुत ही एक बड़ा स्टेप बीएसईबी के द्वारा उठाया गया है कि एनुअल के पैटर्न पर सेंटअप परीक्षा का भी पैटर्न होगा और बीएसईबी ही बना रहा है सेंटअप परीक्षा का क्वेश्चन पेपर। समिति द्वारा जो क्वेश्चन पेपर मैट्रिक और इंटर के परीक्षा के अनुरूप तैयार किया गया है, ताकि परीक्षार्थी पूर्व से ही समिति द्वारा जो 2021 में एनुअल एग्जाम होगा उसके लिए अपने आप को तैयार कर सकें। ये आपके लाभ के लिए किया गया है, इसीलिए सेंटअप परीक्षा में जरूर बैठना है। वैसे सेंटअप में नहीं बैठिएगा तो आप एनुअल में आपको नहीं बैठने दिया जाएगा, क्योंकि हर स्कूल और कॉलेज सेंटअप में बैठने वाले उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों का रिकॉर्ड बीएसईबी में भेजेगा और उन्हीं लोगों को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा जो सेंटअप परीक्षा में बैठे थे और सफल हुए थे, पास हुए थे। इसीलिए सेंटअप बहुत महत्वपूर्ण है मैट्रिक और इंटर दोनों के लिए। सेंटअप परीक्षा का आयोजन और उसका जो मूल्यांकन होगा पूर्व व्यवस्था के अनुसार स्कूल स्तर पर किया जाएगा। आपका स्कूल ही सेंटअप परीक्षा का मूल्यांकन करेगा। आप स्कूल में जाकर अपने टीचर से पूछ सकते हैं कि सर, हमारा जो सेंटअप का जो मैंने आंसर लिखा था उसमें कहां-कहां सुधार की जरूरत है। आप अपने स्कूल के टीचर से मिलिए। इसीलिए सेंटअप आपको एक मौका दे रहा है एनुअल को समझने का और अपने गलतियों को ठीक करने का, क्योंकि आपको मौका मिल जाएगा। इसीलिए आप जानते हैं कि आपने क्या लिखा है, कहां सुधार की जरूरत है, ताकि एनुअल में आपको अच्छा से अच्छा नंबर आए। और ये शेड्यूल आपको है एक तरह से उच्च माध्यमिक इंटर के सेंटअप का। आप देखिए इसमें 14 तारीख को इंटर का एक तरह से फिजिक्स और आईकॉम का अकाउंटेंसी, आईए का सोशियोलॉजी और ये दिया जा रहा है। और सेकेंड इनिंग एक पैंतालीस से पाँच बजे तक है, फर्स्ट इनिंग नौ तीस से बारह पैंतालीस तक है। और इसमें पहला दिन जो चौदह दस को है मैथमेटिक्स, आईएससी और आईए के लिए और वोकेशनल के लिए हिंदी है। पंद्रह को आईएससी के लिए बायोलॉजी, आईकॉम के लिए बिजनेस स्टडीज और आईए के लिए पॉलिटिकल साइंस है।
और पंद्रह को सेकेंड शिफ्ट में आईए के लिए ज्योग्राफी, आईकॉम के लिए इकोनॉमिक्स, वोकेशनल के लिए इंग्लिश है। सोलह को, सोलह अक्टूबर को केमिस्ट्री है आईएससी के लिए, आईकॉम के लिए एंटरप्रेन्योरशिप और आईए के लिए फिलोसफी और आईए के लिए सेकेंड इनिंग में हिस्ट्री है और वोकेशनल के लिए इलेक्टिव जो भी आपने ट्रेड वन पार्ट वन चुना होगा। सत्रह को वो जो आपका सेंटअप का एग्जाम है सत्रह अक्टूबर को आईएससी के लिए इंग्लिश, आईकॉम के लिए भी इंग्लिश और आईए के लिए भी इंग्लिश, तीनों को इंग्लिश पेपर में बैठना है। और आईए वोकेशनल आईए के लिए यहाँ पर इकोनॉमिक्स है सत्रह को सेकेंड इनिंग में और इलेक्टिव कोर्स का है, यानी कि आपका जो है नाइन तीस से बारह पैंतालीस तक एक शेड्यूल है और दूसरा शेड्यूल है एक पैंतालीस से सेकेंड सीटिंग है पाँच बजे तक कुल मिलाकर। तो ये परीक्षा है, ये तीनों के लिए है आईए, आईएससी, आईकॉम। देखिए क्लियर कट दिया हुआ है, आईएससी के लिए फिजिक्स, आईकॉम के लिए अकाउंटेंसी और आईए के लिए सोशोलॉजी। तो ये क्लियर कट आपको दिया हुआ है, शेड्यूल है। और इसके अलावा ये इंटर का ही शेड्यूल है आईएससी आईकॉम के लिए, और इसमें 19 को हिंदी है आईएससी के लिए, आईकॉम के लिए भी हिंदी, आईए के लिए भी हिंदी। और यहाँ पर आईएससी आईकॉम के लिए ये कोर्स, इनका जो और लैंग्वेज का ये कोर्स है। 20 को एग्रीकल्चर है आईएससी के लिए, आईए के लिए होम साइंस और आईए के लिए सेकेंड इनिंग में फिजियोलॉजी है और फाउंडेशन कोर्स है वोकेशनल को। और 21 को ये लास्ट आईएससी आईकॉम के लिए अलग-अलग जो सब्जेक्ट जो लोग एडिशनल सब्जेक्ट लेते हैं उनके लिए है। तो ये पूरा का पूरा शेड्यूल आपको है, ये शेड्यूल है Intermediate Sent-up परीक्षा का। इसको आप ध्यान से देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। अगर फास्ट हो रहा है तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, पॉज करके देख लीजिए, समझ लीजिए। और ये इंटर का कुल मिलाकर ये जो सेंटअप एग्जाम 14 अक्टूबर से होगा और ये एंड हो रहा है 21 अक्टूबर तक। और सेंटअप परीक्षा मैट्रिक का शेड्यूल ये है। अभी बने रहिएगा क्योंकि सेंटअप के बारे में कॉमन रूप से और भी सूचना मैं इंटर को भी दे रहा हूं, लेकिन पहले मैट्रिक का मैं बता दूं, 14 नवंबर से है और 13 नवंबर तक होगा। प्रथम पाली है, सेकंड पाली है। 14 नवंबर को साइंस है, दस नवंबर को साइंस होगा, विज्ञान है। 10 नवंबर को सेकेंड शिफ्ट में मैथमेटिक्स है और ये जो है ब्लाइंड लोगों के लिए है। ग्यारह को सोशल साइंस है, ग्यारह को सेकेंड शिफ्ट में इंग्लिश है, बारह को मातृभाषा है और सेकंड में द्वितीय भारतीय भाषा है और तेरह को ऐच्छिक विषय है। ये मैट्रिक सेंटअप का प्रोग्राम 10 नवंबर से 13 नवंबर के बीच में है। पॉज करके वीडियो देख लीजिएगा अगर थोड़ा फास्ट हो गया हो तो। उच्च इंटर और मैट्रिक परीक्षा में जो विद्यार्थी शामिल हो गए, मैं बता दिया, उन्हीं को इंटर के लिए एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी होगा। तो अगर आपने कोई बहाना बनाया और किसी कारण से सेंटअप में नहीं बैठे तो यकीन मानिए आपको बिहार विद्यालय परीक्षा समिति एडमिट कार्ड जारी नहीं करेगी। इसलिए सेंटअप में आपको बैठना अर्जेंट है, अनिवार्य है। और ये वीडियो आपको दिया गया एनकेटी आईएएस की ओर से। ये अगर अच्छा लगे लाइक कीजिए, दोस्तों के बीच में जितना अधिक शेयर कीजिए, क्योंकि आपके शेयर से और लोगों का भी कल्याण होगा, वो लोग भी जान पाएंगे कि हाँ ये महत्वपूर्ण सूचना सीधे सीधे बीएसईबी की ओर से है, ये कोई प्राइवेट एजेंसी के नहीं है, सीधे बीएसईबी के ऑफिसर द्वारा ये वीडियो क्रिएट किया गया है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको इस वीडियो को देखने के लिए। धन्यवाद।